दोस्तों, आज की यह वीडियो बहुत ज़्यादा यूसफूल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको अर्थरेटिस को ठीक करने के उपाई बताने वाली हूँ, इसी के साथ अर्थरेटिस क्या होता है, किस कारण से होता है, और इससे आप कैसे बच सकते हैं, यह सारी जानकारी देने वाली हूँ आप इस वीडियो पर अंततक बने रहिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके क्योंकि आधी जानकारी नोकसान दायग भी हो सकती है चलिए जानते हैं अर्था रैटिस से बचने का सबसे पहला उपाए दोस्तो हमारे कीचन में धनिया पत्त तथा धनिया के बीच तो होती ही है धनिया पत्ता सबजी का टेस्ट बढ़ाने के लिए काम आता है इसी तरह से धनिया की बीच हम मसालों के रूप में इस्तमाल करते हैं लेकिन हमें इसके आउशदी योपयोग के बारे में नहीं पता होता है नमस्कार निशम अधुरिमा प्रेसिपीज में आप सभी कस्वगत है अभी आप जान लिजिए अर्थरेटिस को ठीक करने का सबसे पहला उपाए दोस्तों धनिया का वईज्यानिक नाम कोरियंडरम से तैवं है इसे हिंदी में धनिया कहा जाता है मराठी में इसे धने कहते हैं अंग्रेजी में इसे कोर अब मिल सकी हमें एक पैन ले लेना है कोई भी पैन आप ले सकते हैं इसमें एक गिलास पानी डालेंगे अभी हम इसमें एक बड़ा चम्मच दनिया की बीज डालेंगे इसे अच्छे से मिला देंगे अभी हमें इसे अच्छे से पका लेना है अगर आप इसे सही तरीके से नहीं पकाते हैं तो ये दूस्खा असरदार नहीं होगा इसलिए इसे थोड़ा पेशेंस से हमें पकाना है इसे हमें लो फ्लेम पर बहुत ही धीरे-धीरे पकाना है दोस्तों ये छोटे-छोटे दिखने वाले धनिया के बिज बहुत जादा और शदी ये गुणों का भंडा होते हैं ये हमें अर्थरेटिस से तो बचाते ही है इसे के साथ इसमें एंटी-डाइबेटिक गुन पाये जाते हैं जो हमें डाइबेटिस याने मधोमेह से बचाते हैं इससे खून की कमी दूर हो जाती है और हमारा एजबी काफी हद तक बढ़ जाता है अगर आपको कंज काफी मजबूत बनता है यदि आप मिर्गी यहने फीट आने की समस्या से जूज रहे हैं तो इसमें भी आपको काफी आराम मिलेगा इसी के साथ ये हमारे ब्रेन को स्वस्त तता सक्रिय रखता है इतना ही नहीं तो ये महलाओ को पीरेट्स में आने वाली समस्याओं से चु का लिया है अभी ये काढ़ा अच्छे से पक चुका है इसका कलर चेंज हो गया है अभी हमें गैस बन कर देना है और इसे थोड़ा गुनगुना होने के लिए छोड़ देना है अभी ये काढ़ा ये फिर धनिया वाटर गुनगुना हो चुका है चलिए अभी हम इसे चान ल लेगा आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा मिश्री का टुकड़ा भी पीज कर डाल सकते हैं लेकिन अगर आपको मधुमें है तो आप इसे मत लीजिए आप प्लेन ही पीजिए इसका सेवन आपको सुबह खाली पेट करना है जब तक आपके जोडों का दर्द पूरी तरह से ठी बनती हैं दोस्तो अभी आप सावधान हो जाईए और वीडियो को बिल्कुल भी स्कीप मत कीजिए क्योंकि मैं आपके साथ बहुत ही महत्वपूर्न जानकारी शेयर करने जा रही हूं कि अर्थरैटिस क्या होता है इसके कौन से प्रकार होते हैं कौन से लक्षन होते हैं औ जास्तिती किसी भी वेक्ति के लिए काफी तकलीफ दे होती है क्योंकि इस दोरान उसे असहनी ये दर्थ से गुजरना पड़ता है अर्थरैटिस के कई प्रकार होते हैं आम तोर पर लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं अगर आपको अर्थरैटिस हो जाता है तो यहाँ पता नहीं होता है यह कौन सा अर्थरैटिस हुआ है इसी के कारण सही उपचार में देरी हो जाती है और बहुत सारी समस्याओ का सामना करना पड़ता है अर्थरैटिस के प्रमुख दो प्रकार होते हैं और रूमेटॉइड अर्थरैटिस और रूमेटॉइड अर्थरैटि हैं यह किसी को भी हो सकता है चलिए अभी जानते हैं रोमेटोइड अर्थरेटिस क्या होता है इससे पीडित होने वाले लोगों की उम्र आम तोर पर 40 से 50 होती है इसमें वेक्ति की रोग प्रतिरोधक्षमता कम होने लगती है जिसकी वज़े से उसे जोडों में असहनी है तथा हाद पेरों में सूजन भी होती है जिस वेक्ति को अर्थरेटिस हो जाता है उनमें यह सामाने लक्षन दिखाई देने लगते हैं जैसे की जोडों में दर्द, जोडों में अकडन, घुटनों में सूजन, चलने फिरने में तकलीफ, घुटनों के दर्द वाली जग अर्थरेटिस किस कारणों की वज़े से होता है जोडों में चोट लगना केल्शियम की कमी का होना किसी दवाई का दुश्प्रभाव होना रोग प्रतिरोधक्षमता का कमजोर होना इसी के साथ अनुवाइशी की कारण की वज़े से भी अर्थरेटिस होता है मतलब अगर हमार गर में किसी को बड़े बुजर्गों को अर्थरैटिस है तो हमें भी होने की संभावना बहुत जादा होती हैं दोस्तों अब आप समझ चुके होंगे कि आपको कौन से प्रकार का अर्थरैटिस हुआ है तथा आप में इन में से कौन से लक्षन दिखाई देते हैं यदि आप अर्थरैटिस को ठीक करने के लिए कोई दबाए ले रहे हैं तो इसे के साथ अगर कुछ घरेलू उपायों को भी करते हैं तो इससे आपके शरीर को कोई नुकसान नहीं होगा बलकि आपका शरीर अंदर से काफी मजबूत बनेगा और आपको बहुत सारे स्वास्थलाब भ अगली सुभव हमें इसे अच्छे से फिर से मिला देना है अब एक चलनी लेकर हम इसे चान लेंगे लीजे हमारा धनिया का असरदार पानी बन कर तयार है इस पानी को आपको सुभव खाली पेट से बन करना है जब तक आपकी जोड़ों में दर्ध है तब तक आप इस पानी का सेवन कर सकते हैं आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी मिश्री या फिर छोटा सा गुड़ का तुकड़ा मिला कर इसे पी सकते हैं लेकिन अगर आपको मधुमेह की समस्या है तो मीठे से बचना ही बहतर होगा एक और आसान उपाय मैं भी आपको बताने जा रही हूँ आपको क्या करना है आधिक अटोरी धनिया की बीज ले लेना है इसे मिक्सी में से अच्छे से पीस लेना है आप चाहे तो इसमें चोटा सा टुकड़ा मिश्री का भी डाल सकते हैं इसका अच्छे से पाउडर बना उबलने के बाद इसे चान लीजिए अभी हमारा इंस्टन धनिया वाटर बन कर तयार है यह भी उतना ही असरदार होता है आपको इसे सुबह खाली पेट सेवन करना है दोस्तों अगर आपको आज की ये यूसफुल वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक क आपको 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 आपक झाल झाल